स्वागत है बच्चों हमारे चैनल पर हम आपके लिए लेकर आए हैं कक्षा 9 की विज्ञान कारे पुस्तिका उप्चा रात्मक सिक्षन में से कारे पत्रक नमबर 51 इससे पहले के कारे पत्रक नमबर 50 तक अपने चैनल पर हमने डाल दिये हैं यदि आपने नहीं देखें तो वश्य देख लें इस कारे पत्रक में विश्य वस्तू दी हुई है गती अधिगम बिंदू दूरी और संदर्व है कक्षा 6 का अध्याए 10 और कक्षा 7 का अध्याए 13 प्रेश नमबर एक है दिये गए चित्रों में A से B के मद्य धागे या स्पेल से स्केल से नाप कर माप रिक्तिस्थान में लिखें तो हमने स्केल से माप नापी है इनकी तो A से B तक ये 4 सेंटिमीटर A से B तक 5.2 सेंटिमीटर आप भी अपने धागे से नापी है और आपकी जो नापाती है वो लिखिए दूसरा इसको हमने धागे से नापा है 5 सेंटिमीटर इसको हमने धागे से नापा है तो लग 12 सेंटिमीटर लंबा है प्रेश्ट नमबर 2 है दूरी का मात्रक मीटर या सेकंड इन में से दोनों में से गया होता है मीटर यहां लिख देंगे हम मीटर होता है निमने लिखित लंबाईयों को बढ़ते हुए क्रम में लिखिये तो यहां हम देख रहे हैं कि 9 mm सबसे चोटा है इसको पहले लिखेंगे इसके बाद में 24 cm को लिखेंगे और उसके बाद में 2 मीटर और सबसे लाश में 1 km यहां 1 km सबसे बड़ी लंबाई है फिर है प्रेश्ण नमबर 4 मोहन अपने घर से साइकिल द्वारा 2 km की दूरी तै करके विद्याले पहुचा गनित की पुस्तक घर पर भूल जाने की कारण वे पुने साइकिल से लोट कर आ जाता है बताइए मोहन ने कुल कितनी दूरी तै की तो घर से विद्याले वे विद्याले से घर 2 प्लस 2 km बरावर 4 km इसका उत्तर होगा प्रेश्ण नमर 5 है सीता के हाथ में 1 मीटर लंबाई का धागा है इस धागे से वे पुस्तक टेबल की सत्य का परिमाप जो की परिमाप होता है सत्य के चारों की लंबाई तथा आपने से पाटी की लंबाई का मापन करती है बताइए उक्त तीनों की लंबाई में से ये सरवादिक किसकी है तो उन तीनों में से जो टेबल का मर्क परिमाप है वो सबसे ज़्यादा आएगा प्रेश नममर 6 है कोई व्यक्ति किसी स्थान से चलकर उसी स्थान पर वापस लोटाता है उक्त कथन सत्य, अत्वा सत्य तो यह कथन असत्य है दूरी सून्य नहीं होगी दूरी तो जितनी उसे पार की है जितना चला है उतनी दूरी नाप यहां लिखी जाएगी लेकिन जो विस्थापन होता है वो सुन्य होता है प्रश्ण नम्मर साथ है एक व्यक्ति साथ मीटर तरज्या के व्रता कारपत पर दो चक्कर लगाता है तो व्यक्ती ने दो चक्कर में कुल दूरी ते की जहाँ परीधी बरावर 2 π1 और पाई बरावर है 22 पाटे 7 पें मैं से कौन सा उत्तर सही होगा? हमें हीजा हल करना है टू पाई यार में हमने पाई की जगे 22 पाटे 7 लिख लिए है और R की जगे 7 लिख लिया है, यहां तरिज्या दे रखिए और दो बार उसने चक्कर लगाएं, तो हम इसको 2 से गुना कर देंगे 7 से 7 कर दिया, 22 दुनी, 44 और 44 दुनी, 88 मीटर इसका उत्तर आएगा तो अप्सन नमर C हमारा सही उत्तर है एक व्यक्ति A, B, C, D पत्त तै करता है, वास्ता में तै की गई दूरी, सभी लंबाईयों का योग होता है, तो तै की गई दूरी ग्याद कीजिए तो यहां देखते हैं, A से B 2 मीटर, B से C 4 मीटर, C से D 6 मीटर है तीनों को हम जोड़ देंगे, 6 और 14 और 12, तो कुल तै दूरी आ जाएगी 12 मीटर तो इस तरह से बच्चों, यह हमारा कक्षा 9 का, विज्यान का कारे पत्रक नमबर 51 कम्पलीट होता है आगे के कारे पत्रक और आकलन पत्रक देखने के लिए जुड़े रही हमारे चैनल से, धन्यवाद